Hello everyone, welcome to Path IAS Academy. आप सभी cgpsc Mains देने वाले हैं और cgpsc Mains paper 4 में जो maths आता है 50 मार्क्स का, उसके लिए मैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ, Income Tax, जो कि पिछले कई सालों से नहीं पूछा है और जब से Income Tax स्लैब चेंज हुआ है तब से भी ये क्वेश्चन नहीं पूछा है। तो उम्मीद है कि इस बार आए या अगली बार आए, जब भी आए। सिलेबस में साफ-साफ लिखा हुआ है Income Tax हमें पढ़ना है, बैंकिंग एंड Income Tax। तो आपको बाकी के वीडियोस तो मिल चुके हैं। और आज जैसा कि हम लोग लाइव आने वाले थे लेकिन, अ, इंटरनेट इशू होने से लाइव नहीं आ पाए, इसलिए ये वीडियो आपको मिल जाएगी। मैं वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ, मैं उसी टाइम पे अपना रिकॉर्ड कर लिया। तो चलिए इसका स्टार्ट करते हैं Income Tax। तो Income Tax पढ़ने के लिए हमें किन किन चीज़ों को की ज़रूरत पड़ेगी। कभी-कभी तो बेसिक इन्फॉर्मेशन से ही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है और कभी-कभी आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करने को देगा, तो इसलिए हमें कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए। देखो ये तो वैसे कॉमर्स सेक्शन में आता है, वहाँ Income Tax पढ़ना होता है, एक बहुत मोटी सी किताब होती है, लेकिन उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है, हमें सीए नहीं बनना है। क्लियर क्लियर सिलेबस में बोला है कि हमें Income Tax उतना ही पढ़ना है जो सैलरीड वाले लोग हैं, जिनको वेतन मिलता है, वेतन भोगियों के लिए पढ़ना है। और उसमें भी उनको एचआरए नहीं मिलता, यानी जिनको एचआरए नहीं मिलता उन्हीं का Income Tax कैलकुलेट करना है। यानी इससे बहुत ज़्यादा क्लियर हो गया कि हमें क्या पढ़ना है बिना एचआरए के। तो एचआरए के कितने टाइप्स होते हैं, कितना मिलता है, ये सबका हेडेक खत्म हो जाता है। और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ सैलरी वाले आएंगे तो उसके लिए भी रूल स्पष्ट है। तो क्या-क्या रूल है मैं वो रूल बता, बट सबसे पहले हमें जानना होगा financial year. What is financial year? In which year the income is earned is known as the financial year और फिस्कल ईयर्स। वित्तीय वर्ष क्या है? जिस वर्ष में आय अर्जित की जाती है उसे वित्तीय वर्ष या वित्त वर्ष के रूप में जाना जाता है। स्पष्ट है आपको ये definition. What is assessment year? Assessment year आकलन वर्ष कहते हैं इसको। आकलन वर्ष क्या है? The assessment year is the year that comes after financial year, यानी जिस साल हम कमाते हैं उस साल के बाद। जैसे अभी, अ, फर्स्ट अप्रैल 2023 से थर्टीथ मार्च 2023 खत्म हुआ, उसके बाद वाला ईयर क्या है हमारा, है असेसमेंट ईयर, यानी जिस साल कमाते हैं उसके बाद वाला साल, जिस साल कमाते हैं गणना उसके बाद वाले साल में, तो उसको हम कहते हैं आकलन वर्ष। जैसे एक दिन का मजदूर, दिहाड़ी मजदूर पूरा दिन कमाता है, दिन गुजरने के बाद मिलता है ना उसको सैलरी, तब वो खर्च कर सकता है। वैसे ही एक वेतन भोगी को पूरे साल तक वेतन मिलता है, उसने कितना कमाया कितना खर्च किया वो एक साल के अंत में गणना करेगा और उसी पर हमें टैक्स देना। तो ये है असेसमेंट ईयर और फिस्कल ईयर।
अब हम, हम किस रूप में और किस स्लैब के तहत टैक्स देते हैं? तो ऐसा नहीं है कि जो लोग इतना कमाते हैं इतना टैक्स दे दो, नहीं, इसके लिए आपके रूल्स बने हुए हैं कि income tax स्लैब्स। तो दो टैक्स स्लैब हमारे पास है, मैं दोनों टैक्स स्लैब को एक साथ आपके पास रखता हूँ, new tax slabs and old tax, old tax regime और new tax regime, old tax, new tax regime and old tax regime for the financial year 23-24। दोनों के दोनों अभी वैलिड हैं और दोनों में से किसी एक के थ्रू आप फाइल कर सकते हैं। तो अब ये क्या है, फ्रॉम 0 टू 3 लैक्स, 0 से 3 लाख तक कमाने वाले को कोई टैक्स नहीं देना है, यानी 3 लाख तक जो भी कमाते हैं कोई कैलकुलेशन भी होगा उनके लिए टैक्स फ्री है वो। लेकिन अगर 3 लाख एक से 6 लाख तक कमाते हैं, या फिर ये कहें कि 3 लाख से ज़्यादा और 6 लाख से कम, 6 लाख एक से कम ऐसा, तो इसलिए साफ साफ यहाँ लिखा है कि 3 लाख एक रुपया भी कमाते हैं और 6 लाख तक, तब आपको 5% का टैक्स देना होगा न्यू टैक्स रिजाइम में। नोट करते रहो, पेन पेंसिल लेकर, बहुत बढ़िया बढ़िया बातें सिखाने वाला हूँ। एग्जाम में आए या ना आए, लाइफ में तो बहुत ज़रूरी है ही, और लाइफ में तो काम आए। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई है यहाँ जो पैसा नहीं कमा, पैसा कमाओगे तो टैक्स तो देना होगा। फिर 6 लाख एक से 9 लाख रुपए तक कितना देंगे, 10%। तो अगर किसी का इनकम 8 लाख है तो क्या 8 लाख का 10% अस्सी हजार रुपये वो टैक्स पे करेगा? सबसे पहले यही बात आती है। और मैंने mains answer writing में जो टेस्ट सीरीज चल रहा था उसमें कई बच्चों का यही देखा कि 8 लाख है तो 8 लाख का 10% दे दो न्यू के अकॉर्डिंग। नहीं, ऐसा नहीं होता। 8 लाख में से पहले आपका 3 लाख हट जाएगा, बचेगा उस पर टैक्स नहीं लगेगा। फिर बचा 5 लाख, फिर 5 लाख में से यहाँ 3 लाख पर 5% ही लगेगा। फिर 5 लाख में 3 लाख दे दिया तो बचा कितना, 2 लाख। अब 2 लाख का 10% लगेगा। इस तरीके से स्लैब काउंट होता है। तो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया, बाकी मैं पूरा डिटेल बता रहा हूँ। 9 लाख से 12 लाख तक 15% और 12 से 15 लाख तक 20%। यानी ये वाला कितने का है, 0 से 3 लाख, यानी 3 लाख का यहाँ पर डिफरेंस, 3 लाख यहाँ भी, फिर 3 लाख यहाँ भी, फिर 3 लाख यहाँ भी और 3 लाख यहाँ। और इसके ऊपर जाओ तो 30% देते रहो, ठीक है। तो इस 3 लाख पर तो कुछ नहीं लगता है, 0, और इस 3 लाख का 5% लगता है। तो 3 लाख का 5% कितना होता है, तो 3 लाख का 10% हो जाएगा 30,000 और 5% हो जाएगा 15, ठीक है। और फिर अगला ये 9 लाख में अगर आते हो तो इस 3 लाख का 10% लगेगा, यानी तीस हजार। इसको नहीं लिखना है। फिर अगर इसमें आते हो तो फिर इस तीन लाख का लगेगा पंद्रह प्रतिशत यानी पैंतालीस हजार। फिर इसमें आते हो तो इस तीन लाख का बीस परसेंट लगेगा साठ हजार। इस तरीके से Income Tax का, ऐसा नहीं कि किसी का पंद्रह लाख इनकम है, पंद्रह लाख इनकम है तो पंद्रह लाख का बीस परसेंट वो कहेगा कि सर डेढ़ लाख दस परसेंट हुआ और बीस परसेंट तीन लाख टैक्स देना पड़ेगा क्या? नहीं, आपको ये सारा टैक्स देना पड़ेगा। साठ और तीस नब्बे और नब्बे और ये हो गया पचास और दस, मतलब डेढ़ लाख रुपया ही आपको टैक्स, ठीक है, तीन लाख नहीं। तो ये है आपका टैक्स स्लैब रेट। अब इसके ज़्यादा आप कमाते हो पंद्रह लाख से ज़्यादा तो तीस लाख देना है। कहाँ तक, इसका भी कोई लिमिट है क्या? हाँ है, थोड़ी देर में बताता हूँ। अब ओल्ड टैक्स को अगर आप सेलेक्ट करते हो कि नहीं हम न्यू टैक्स रिजाइम के थ्रू नहीं जाएंगे, ओल्ड टैक्स रिजाइम के थ्रू जाएंगे, तो इसमें है जीरो से ढाई लाख वाले लेकर जीरो, इसको कोई टैक्स नहीं देना है। लेकिन ढाई लाख एक से पांच लाख तक वाले का पांच परसेंट, यानी ये तो ढाई लाख का अंतर है, है ना, और यहां पर भी ढाई लाख का अंतर है, और यहां पर कितने का अंतर, सीधे पांच लाख का अंतर हुआ। ओके, तो इस पहले ढाई लाख, अगर आप ढाई लाख ही कमाते हैं तो कोई टैक्स नहीं देना है, लेकिन ढाई लाख से ज्यादा कमाएंगे तो पांच परसेंट देना होगा, यानी ढाई लाख का दस परसेंट होता है पच्चीस हजार और पच्चीस हजार का पांच परसेंट होता है बारह हजार पांच सौ। और अगर उससे ज्यादा और अगले स्लैब में आप, यानी आपकी सैलरी दस लाख रुपए तक है सालाना, तो दस लाख का बीस, सॉरी पांच लाख अंतर हुआ, बीस परसेंट देना होगा, तो दस परसेंट पचास हजार, तो ये हो जाता है एक लाख। एक लाख का आपको टैक्स लगा यहां से अगर आप दस हजार, दस लाख कमाते हैं, और दस लाख से ऊपर जितना कमाओ उस पर तीस परसेंट। तो यहां देखो दस लाख से ही ऊपर आने पर तीस परसेंट के रेट में आ जाते और यहां पर पंद्रह लाख से ऊपर आने पर तीस परसेंट के रेट में। इसलिए ये नया टैक्स रिजाइम है, ये पुराना। तो बोलोगे कि सर सभी लोग तो नए से ही जाएंगे, पुराने से कौन जाएगा? बहुत सारे लोग पुराने से। वैसे सभी लोग पुराने से जाएंगे जो कहीं ना कहीं पैसा बचा रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, एलआईसी लिए हुए हैं, मेडिक्लेम लिए हुए हैं, तो उनको टैक्स पर छूट मिलता है। और टैक्स पर कैसे कैसे छूट मिलता है अब मैं सारी चीजों को समझाता हूं, ठीक है। ये बस आपको बताने के लिए कि ऐसा नहीं कर देना कि ओल्ड टैक्स के अकॉर्डिंग दस लाख का बीस परसेंट निकाल के टैक्स दे दो। तो दस लाख का बीस परसेंट भाई दस लाख का दस परसेंट हो गया एक लाख और दो लाख टैक्स देना पड़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, कैलकुलेशन के थ्रू आना पड़ेगा।
यहां देखते हैं, बातों को सीखिए यहां से, क्या क्या रूल्स रेगुलेशंस है और क्या क्या अंतर है पुराने वाले में और नए वाले में। The difference between the new tax regime for financial year 2023-24, ये है हमारा financial year, and the existing new tax regime applicable till financial year 2022 and 23। तो 22-23 खत्म हो चुका है, अब हमें नए के रिकॉर्डिंग देना है। तो पहले क्या था और अब क्या था, क्या बदलाव हुई है, ऐसे वन लीनियर क्वेश्चन भी आ सकते हैं, टू मार्क्स के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, बेसिक छूट सीमा ढाई लाख रुपए से बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दी गई। यानी पहले ढाई लाख रुपए तक ही हमें देना पड़ता था, टैक्स फ्री था, अब तीन लाख रुपया हो गया है। और रिबेट सबसे इंपॉर्टेंट है क्या, rebate under section 87A has been hiked to taxable income above 7 lakhs from 5 lakhs, यानी पांच लाख रुपए से बढ़ाकर अब सात लाख रुपए कर दी गई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सवाल आ सकता है एग्जाम में कि पहले पांच लाख रुपए तक आपको रिबेट मिलता था, यानी टैक्स नहीं देना था, और अब सात लाख रुपए तक नई कर व्यवस्था में, न्यू टैक्स रिजाइम में आपको कोई टैक्स नहीं देना है। वो भी सात लाख क्या, सात लाख टैक्सेबल इनकम। तो इनकम और टैक्सेबल इनकम में अंतर होता है कि क्या होता है टैक्सेबल इनकम और क्या होता है इनकम। तो इनकम जो आप कमाते हो और टैक्सेबल इनकम, यानी उस पर से कुछ कटौतियां होती हैं, कुछ डिडक्शंस होते हैं। जैसे कि आपने एलआईसी में जमा कर रखा है पचास हजार, तो आप एक लाख दस लाख रुपया कमाए हो तो पचास हजार हट जाएगा, फिर पचास हजार स्टैंडर्ड डिडक्शन हट जाएगा। फिर आपने पीपीएफ लिया है, एनपीएस लिया है, national scheme, national pension scheme लिया है, आपने मेडिक्लेम ले रखा है, आप और भी कहीं कहीं ऐसे सरकारी जगहों पर या ऐसे जगहों पर इन्वेस्ट कर रहे हो जहां से आपको टैक्स की छूट मिलती है। तो वो सारी चीजें घटाने के बाद जो पैसा बचता है उसको टैक्सेबल इनकम कहते हैं। उसको मैं, मैं क्वेश्चन के थ्रू सीख, ध्यान रहे मैं क्लास पढ़ा रहा हूं, पूरी तरह से क्लास पढ़ा रहा हूं, आप लोग सारी बातों को अच्छे से सीखें। तो ये सात लाख रुपए तक याद रखना। The amount of tax rebate double to twenty five thousand from twelve thousand five hundred. छूट की राशि बारह हजार पांच सौ रुपए से दुगनी होकर पच्चीस हजार रुपए हो गई है। यानी पिछले साल तक साढ़े बारह हजार तक ही छूट मिलता था, अब छूट कितना मिलेगा, पच्चीस हजार। लेकिन ध्यान रखना ये सब कुछ किसमें होगा, न्यू टैक्स रिबेट। ओल्ड वाले में अभी भी यही सारी चीजें चलेंगी। ओल्ड वाले के लिए रिबेट कितना होगा, साढ़े बारह हजार। और ओल्ड वाले में छूट की सीमा क्या होगी, पांच लाख। न्यू वाले में छूट की सीमा क्या होगी, सात लाख। ठीक है, अब सबसे जरूरी सेस कि जब आपका इनकम, टैक्सेबल इनकम सात लाख से ज्यादा है नई कर व्यवस्था में, तब आपका जो भी कैलकुलेट करके Income Tax आएगा कि इतना Income Tax हुआ, उस पर लगेगा सेस। जैसे मैं अभी आपको बता रहा था कि न्यू कर व्यवस्था के अकॉर्डिंग अगर आप 15 लाख रुपए कमाते हैं तो ये कुल मिलाकर आपका होता है Income Tax. अब इस पर सेस लगेगा कितना? 4%, और वो जोड़ के देना होगा। इसको शिक्षा या स्वास्थ्य उपकर कहते हैं, एजुकेशन एंड हेल्थ सेस। तो आपको ये सेस और रिबेट दो बातें समझ में आई। सेस और रिबेट ध्यान रखना। सेस कब लगता है? जब आपका इनकम नई कर व्यवस्था के अनुसार 7 लाख से ज्यादा हो और पुरानी कर व्यवस्था के अनुसार आपका कर योग्य आय 5 लाख रुपए से ज्यादा हो, तब सेस लगेगा, अन्यथा सेस नहीं लगेगा। और इससे कम होगा तब रिबेट मिलेगा। ध्यान रखना कि 5 लाख या 7 लाख से ज्यादा आपका इनकम है तो आपको रिबेट नहीं मिलने वाला। रिबेट कम मिलेगा जब 5 लाख या 7 लाख से कम है। 5 लाख 7 लाख मैं क्या कर रहा हूं आपको अच्छे से पता। अब सुनो, सरचार्ज एक शब्द आता है कि सरचार्ज कब लगता है। तो अगर आप 50,000 रुपए से 1 करोड़ रुपए तक कमाते हो तब आपको 10% सरचार्ज देना होगा। वो तो 30% जो टैक्स दे रहे हो वो तो देना ही है, 10% सरचार्ज देना पड़ेगा और भी एक्स्ट्रा टैक्स, 10% सरचार्ज। और अगर आप 1 करोड़ से भी ज्यादा कमाते हो एक साल में तब आपको 50% सरचार्ज देना होगा, सॉरी 15% सरचार्ज देना होगा। आप 1 करोड़ से ज्यादा कमाओगे तो 15% सरचार्ज, और जो 30% टैक्स दे रहे थे वो तो देना ही है। ठीक है। Highest surcharge rate has been reduced from 37 to 25, यानी पहले हाईएस्ट सरचार्ज रेट 37% था, उसको कम करके कितना किया गया? 25% अंडर द न्यू टैक्स। अब ये क्या है, 37% और 25% क्या है? The finance minister ministry has proposed to reduce the highest surcharge rate on income above 5 crore from 37 to 25, यानी जो लोग 5 करोड़ से ज्यादा कमाते थे उनको पहले 37% सरचार्ज देना पड़ता था, लेकिन उसको गवर्नमेंट ने कम कर दिया है, उसको 25% कर दिया है, ताकि अधिक से अधिक लोग टैक्स में, अ, के योगदान में भाग ले सके, मैक्सिमम लोग टैक्स फाइल कर सके। क्लियर है? तो अभी सरचार्ज, हाईएस्ट सरचार्ज कितना है? 25%। किसको देना है? ये सारे क्वेश्चन आएंगे, नोट कर लो। 25% का सरचार्ज कौन देगा? जो पाँच करोड़ से ज़्यादा कमाता है, यानी पाँच करोड़ एक रुपया कमाते हो तो आपको सरचार्ज पच्चीस परसेंट देना। अगर पाँच करोड़ से कम कमाते हो तब आपको कितना देना पड़ेगा, पंद्रह प्रतिशत। और अगर पचास लाख से लेकर एक करोड़ तक कमाते हो तो आपको दस प्रतिशत सरचार्ज देना होगा। पचास लाख से कम आपकी कमाई है तो आपको सरचार्ज नहीं देना। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलना। यदि आपके पास होम लोन है, if you have a home loan you may be eligible for tax deductions. अब टैक्स डिडक्शंस क्या है ये सिखाते हैं। For both the interest and principal payment mode on loan, कि आपने जितना भी लोन लिया है इंटरेस्ट पर भी और प्रिंसिपल भी जो भी पे कर रहे हो उस पर आपको टैक्स से छूट मिलेगा। ठीक है, एटीसी, अब एटीसी सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, धारा, धारा ATC. Benefit several deductions from your taxable income are available under section 80C of the Income Tax Act. Investment in PPF, ELSS, NSC, SCC, life insurance premium and certain specified contribution to certain designated for, uh, funds are among the most popular. मतलब और भी बहुत ज़्यादा है लेकिन सबसे ज़्यादा पॉपुलर यही है कि अगर यहाँ यहाँ आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको टैक्स से छूट मिलेगी, डिडक्शंस मिलेगी। ठीक है, वही बातें हिंदी में है। फिर है benefit of taxation deduction for education loan, अगर आपने एजुकेशन लोन भी लिया है तो उस पर भी आपको इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दोनों पर छूट मिलेगा, तो ये आपको जानना चाहिए था। अब सबसे important, the standard deduction of rupees fifty thousand is available to every employee and individual without any condition is only available to salaried and pensioners. ध्यान रखना, इस सैलरी वाले के लिए और पेंशनर वाले के लिए ये अवेलेबल है पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन। यानी अगर आप पांच लाख कमाते हो तो भी आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, आप दस लाख कमाते हो तो भी आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, लेकिन वो कमाई आपकी पेंशन से होनी चाहिए या फिर सैलरी से होना चाहिए। सैलरी मतलब आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो भी, आप प्राइवेट एम्प्लॉय हो तो भी सैलरी से कमाते हो तो जो भी आपकी पूरी कमाई होती है उसे पचास हजार घटा लें। तो इसलिए मैंने इसके लिए एक डेडिकेटेड पीडीएफ लाया हूं। अब ये देखो, the maximum, सब बहुत ज्यादा स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज रहते हैं तो इसको भी मैं क्लियर कर रहा हूं। The maximum deductions allowed under section eighty C कितना है मैक्सिमम? तो एटी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक, या फिर जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है उसमें से जो कम हो, कि एटी सी के तहत जो भी मैंने आपको पीपीएफ, ईएलएसएस और जितनी चीजें अभी दिखाई थी वो सब मिला के डेढ़ लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, Can be claimed as deduction every year from the gross total income. अब ग्रॉस टोटल इनकम क्या है? तो आपकी जितने भी सोर्सेस हैं सारे सोर्सेस से कमाई को gross total income. Companies, partnership firm, L L Ps cannot avail the benefit of this deductions. तो साफ साफ आती है कि जो कंपनीज हैं या पार्टनरशिप है या आजकल चल रहा है जो, अ, क्या कहते हैं स्टार्टअप्स, उसमें कई सारे लोग मिलके काम करते हैं, पार्टनरशिप बिजनेस करते हैं, तो वो लोग इसको अवेल नहीं कर सकते हैं, उनको ये डिडक्शंस नहीं मिलते हैं। Who can claim section 80C deduction? Section 80C deduction can claimed by individuals and hubs. ये हब्स क्या है? तो Hindu undivided families, Hindu undivided families को भी वो 1.5 लाख रुपए तक का क्लेम कर सकते हैं। आ गया। अब ये जो चीज़ें दी गई हैं, सारे जितने भी डिडक्शंस होते हैं, ये मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा और ये आपके नॉलेज के लिए है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, तो आप इसको एक बार पढ़िएगा। ये भी इंग्लिश में वही सारी चीज़ें कि कहाँ कहाँ आपको कितने डिडक्शंस मिलेंगे, सारी चीज़ों को इस क्लास में बता पाना पॉसिबल। अब जो चीज़ें रह गई हैं उसको हम लोग सीखेंगे क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन नंबर 1, इसमें हम लोग सबसे पहले सीखेंगे टैक्सेबल इनकम। अभी हम लोग Income Tax फाइंड करना नहीं सीख रहे हैं, टैक्सेबल इनकम पहले सीख लेंगे तभी Income Tax फाइंड करना सीख पाएंगे। Calculate taxable income of Mister Rohan whose yearly income from salary is 8 lakhs rupees, rupees 8 lakhs. He does not get any house rent allowances and he has no savings and his age is 45 years. देखो 45 years age देने का मतलब है कि ये 60 years से कम के हैं, 60 years से ज़्यादा वालों के लिए टैक्स सिस्टम अलग होता है, उनको कुछ ज़्यादा टैक्स बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये 45, 50, 40 कुछ भी हो सकता है, तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखें। श्री रोहन की कर योग्य आय की गणना करें। अब कर योग्य आय और आय में अंतर होता है। Like income from salary, salary से उनकी इनकम कितनी है? 8 लाख रुपए की। तो हम लोग लिख लेंगे यहाँ पर कि सैलरी इनको एक साल में 8 लाख रुपए की प्राप्त हुई है, ठीक है, 8 लाख रुपए उनको मिल गई। उसके बाद बोला कि उनको कोई अलाउंसेस नहीं है, कोई सेविंग्स नहीं है। तो देखो सैलरी या इनकम क्या होता है? इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यानी आपका घर है, आपको रेंट मिलता है या फिर कुछ और भी भत्ते मिलते हैं, तो वो भी आपकी सैलरी मानी जाएगी। इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स, कि आपने कहीं कुछ इन्वेस्ट कर रखा है और वहाँ से आपको इंटरेस्ट मिलता है, तो या फिर किसी भी तरीके से आपको कुछ भी गेन होता है तो उसको भी इनकम माना जाएगा। Income from any other source से, और किसी भी सोर्स से इनकम होता है, या फिर डियरनेस अलाउंसेस, कोई भी अलाउंसेस मिलता है, इसलिए यहाँ पर अलाउंसेस लिख दिया है।
तो आप सब ऐड करेंगे और ये सब ऐड होने के बाद जो इनकम बनेगा उसको कहेंगे ग्रॉस टोटल इनकम। तो इसमें तो कुछ ऐड नहीं हुआ, तो ये क्या हो गया, 8 लाख ही रह गया ग्रॉस टोटल इनकम। इसको कहते हैं कुल सकल आय, हिंदी में लिख लेना कुल सकल आय। और ये वेतन से आय, इसको क्या लिखोगे, वेतन से आय। अब डिडक्शंस अंडर सेक्शन 80C, जो अभी भी बताया ना, क्या क्या होता है 80C में, PF, provident fund, PPF, LIC, FD, NSC, house loan और भी बहुत सारी चीजें हैं जो मैंने आपको लिस्ट ऑलरेडी दे दिया है। तो उसमें जितने भी पैसे आते हैं मैक्सिमम यहाँ कितना लेना है, 1.5 लाख, 1.5 लाख से ज्यादा आप नहीं ले सकते, तो वो इसमें से घट जाता, वो है नहीं। स्टैंडर्ड डिडक्शन, अभी कितना है स्टैंडर्ड डिडक्शन, 50,000, तो ये तो घटना ही घटना है कि हम स्टैंडर्ड डिडक्शन इसमें से घटा लेंगे। अब जो सैलरी बची कितनी, 7,50,000, ये क्या कहलाएगी, टैक्सेबल इनकम। कि इस सैलरी पर Income Tax की गणना प्रारंभ की जाएगी। ठीक है, अभी अब आप बताओ कि 7,50,000 रुपए जो इनकम कर रहे हैं उनको टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं? बिल्कुल देना पड़ेगा। और किस व्यवस्था के तहत? तो नई व्यवस्था के तहत दोगे तो डायरेक्ट आपके स्लैब्स आ जाएंगे, पुरानी व्यवस्था के तहत दोगे तो आपने कुछ ना बचत किया है ना कुछ, तो वहां से आपको लॉस उठाना पड़ेगा, ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। दूसरा क्वेश्चन, इसमें भी टैक्सेबल इनकम ही फाइंड करना है। Calculate taxable income of mister Ratan whose monthly income from salary is 50,000। ये 50,000 रुपए की सैलरी लेते हैं। He get DA 8,000 per month, यानी इनकम फ्रॉम सैलरी 50,000 रुपए महीना, एक महीने में 50,000 रुपए ये कमाते हैं। तो ऐसे ऐसे एक साल में कितना ईयरली इनकम हमेशा काउंट होता है, ध्यान रखना, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर लिखा है ना 2023 और 24, दो वित्त वर्ष 23-24 के लिए आयकर की गणना। तो वित्त वर्ष 23-24 में एक साल होता है, 12 महीने होते हैं, तो 12 पंजे 60, 6 लाख रुपए इनको सैलरी से मिले हैं, तो 6 लाख रुपए यहां पर लिख देते हैं कि 6 लाख सैलरी से आ गए। ठीक है, अब हाउस प्रॉपर्टी कुछ नहीं मिल रहा है, लेकिन डीए मिल रहा है, तो डीए कितने का मिल रहा है, 8,000 रुपये महीने का, और कितने महीने तक मिलेगा, 12 महीने, तो बारह अठे छियानवे, नौ लाख, सॉरी।
छियानवे हजार, नौ लाख छियानवे हजार रुपये का इनको डीए मिल जाएगा, महंगाई भत्ता जिसको कहते हैं हिंदी में। और भी किसी सोर्स से इनका कोई इनकम जनरेट नहीं होता। तो छह लाख और छियानवे हजार रुपये इनका इनकम हो गया। कौन सा इनकम? ग्रॉस टोटल इनकम, ठीक है, कुल सकल आय। अब यहां से डिडक्शंस, तो एटीसी में इन्होंने कुछ बचत नहीं किया है, तो इनको सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा पचास हजार रुपए का। तो टैक्सेबल इनकम कितना हो गया? तो जीरो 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 छः, नौ में से पाँच जाएगा चार, छः लाख छियालीस हजार रुपये इनके टैक्सेबल इनकम हो जाएंगे। तो ये रहा टैक्सेबल इनकम का कॉन्सेप्ट कि आपका सैलरी से कुछ और होता है, डिडक्शंस और एडिशन करने के बाद जो बचता है उसको कहते हैं टैक्सेबल इनकम। अब Income Tax का कैलकुलेशन होता तो इनको इस अमाउंट पर Income Tax का कैलकुलेशन करेंगे। तो चलो चला जाए Income Tax का कैलकुलेशन करने। Calculate income tax of mister Deepak whose yearly income from salary is 30,000 per month and get DA 7,000 per month. He does not get any house rent allowances and he has no saving and his age is 45 years. कि दीपक के आयकर की गणना करना है जिनका मासिक, सॉरी, वेतन से मासिक पर मंथ है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है, वेतन से मासिक आय तीस हजार है, उन्हें डीएस डियरनेस अलाउंसेस महंगाई भत्ता, उन्हें डीए सात हजार प्रति माह मिलता है, तो कोई मकान किराया भत्ता नहीं मिलता, उसके पास कोई बचत भी नहीं है। ठीक, बाकी सब तो सही है। तो चलिए एक बार देखते हैं। इधर आप पार्टिकुलर्स लिख लो और एक तरफ लिख लो अमाउंट, और इस तरीके से एक छोटा सा टेबल फॉर्म कर लो। अब इसमें लिखो इनकम फ्रॉम सैलरी, ठीक है, वेतन से आय, हिंदी में क्या कहते हैं, वेतन से आय कितनी हुई, तो तीस हजार रुपये महीने का गुना बारह, यानी तीन लाख साठ हजार रुपये। ठीक है, अब और भी कोई आय क्या है क्या उन्हें, सात हजार रुपये डीए यानी महंगाई भत्ता सात हजार महीने का, तो बारह चक बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी हजार रुपया महंगाई। तो ये हो गया सकल, कुल सकल आय यानी ग्रॉस टोटल इनकम कितना हो गया, जीरो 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 चार चौदह चार लाख चौवालीस हज़ार रुपये इनका कुल आय हो गया। अब यहाँ से क्या कहेंगे, लेस, और ये होता है ऐड, ये कहता है ऐड जोड़े, और लेस डिडक्शन, और वो भी कौन सा डिडक्शन, तो एक ही डिडक्शन है क्योंकि इन्होंने कोई बचत नहीं की है, तो स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड डिडक्शन, हिंदी में क्या लिखेंगे, मानक कटौती, कितने रुपए की, पचास हजार। तो ज़ीरो ज़ीरो, ये सब ज़ीरो है भाई, ज़ीरो, ये भी ज़ीरो है, और ये चार, चौदह में से पाँच गया, यानी तीन लाख चौरानवे हज़ार रुपया इनका क्या हुआ, टैक्सेबल इनकम। तो पहले तो हमने टैक्सेबल इनकम निकालना ज़रूरी है सारे क्वेश्चन में, ठीक है। अब हम यहाँ से Income Tax का कैलकुलेशन कि इनको कितना Income Tax देना है। तो Income Tax according to, according to new tax regime, नई कर व्यवस्था के अनुसार Income Tax का कैलकुलेशन। तो उसमें है स्लैब वन। पहला स्लैब क्या कह रहा है, स्लैब वन कहता है जीरो टू थ्री लैक्स, ठीक है, थ्री लैक्स कोई टैक्स नहीं देना है, नील, यानी तीन लाख रुपए तक, तीन लाख रुपए तक हमें कोई टैक्स नहीं देना है। तो हमारा इनकम कितना था, तीन लाख चौरानवे हजार, तो दूसरे स्लैब में जाएगा। तो स्लैब टू क्या कहता है, स्लैब टू ये कहता है कि तीन लाख एक रुपया से छह लाख रुपए तक पाँच प्रतिशत। तो इस दोनों के बीच का गैप कितना है, तीन लाख रुपए का, लेकिन हमारे पास पैसा कितना है, तीन लाख का तो कैलकुलेशन हो गया, तो तीन लाख चौरानवे हजार है। तो हम तीन लाख चौरानवे हजार रुपए में से ये जो तीन लाख पे कर चुके हैं इसको घटा देंगे तो बचेगा कितना, चौरानवे हजार। तो इस चौरानवे हजार का पाँच प्रतिशत कितना होता है, तो दस प्रतिशत हो जाएगा नौ हजार चार सौ। तो नौ हजार का आधा पैंतालीस सौ, चार सौ का आधा दो सौ, यानी सैंतालीस सौ, चार हजार सात सौ। तो ये क्या हुआ, कैलकुलेटेड कैलकुलेटेड, ठीक है, कितने का, सैंतालीस सौ रुपये, इतना इनको टैक्स देना चाहिए। लेकिन इनका टोटल टैक्सेबल इनकम कितना आया था, तीन लाख चौरानवे हजार, और न्यू कर व्यवस्था के अनुसार सात लाख रुपए तक का टैक्सेबल इनकम फ्री है। तो इसमें से तो इनका तीन लाख चौरानवे हजार था, तो इनको रिबेट मिल जाएगा। क्या लेस करेंगे रिबेट, कि रिबेट कितना, तो पच्चीस हजार या उससे कम, दोनों में से जो हो, नहीं जीरो जीरो, ये क्या हो गया, पेएबल Income Tax, पेएबल, तो ये हो गया कम, लोअर इनकम जो जनरेट करते हैं उनके लिए Income Tax का कैलकुलेशन मैथमेटिकली हम एग्जाम में ऐसे ही सॉल्व करते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पर एक लाइन और लिख सकते हैं कि रिबेट क्यों मिला, तो यहाँ लिख दोगे कि नई कर व्यवस्था के अनुसार ऐसे वेतन भोगी और पेंशनर्स जिनकी आय सात लाख, जिनकी कर योग्य आय सात लाख रुपए से कम है, उनके लिए रिबेट का पच्चीस हजार रुपए तक रिबेट का प्रावधान है। अब पच्चीस हजार या उनका कैलकुलेटेड Income Tax यानी गणित आयकर जो भी कम हो उसे देना होता है, वो छूट के रूप में मिल जाता है, इनको छूट के रूप में। तो इस तरीके से आप लैंग्वेज का प्रयोग करते हुए तो लिख सकते हैं। चलो दूसरा question, annual income of mister Arshraj Singh including HRA, excluding HRA, rupees four lakhs eighty thousand, चार लाख अस्सी हजार रुपया इनका सालाना इनकम है। He get twenty percent DA, dearness allowances. He does not get any house rent allowances and he has no savings. Calculate his income tax to be paid. Arshraj Singh का को कितना Income Tax देना होगा, इसका कैलकुलेशन करना है। मैं तो कहूँगा कि आप वीडियो को स्टॉप कीजिए और इसका कैलकुलेशन। और यार एक चीज़ और कहूँगा कि आप लोग कमेंट्स बहुत कम करें, बहुत मेहनत से पढ़ाया जाता है और ये पूरी तरह से आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड मैं पढ़ा रहा हूँ। एग्ज़ाम से पहले एक बार देख लो तो Income Tax का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और जो लोग इस बार एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत बेहतरीन चीज़ है कि अभी Income Tax फाइल करने का समय भी है, सभी लोग Income Tax फाइल करना सीखना चाहते हैं, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, यहाँ से बहुत आसानी हो जाएगी आपका जी-, बहुत आसान हो जाएगा आपका जीवन Income Tax. तो आंसर कीजिए इसको। चार लाख अस्सी हज़ार रुपये और बीस परसेंट डी ए मिलता है। एक तरफ लिखेंगे पार्टिकुलर्स और एक तरफ अमाउंट। पहले तो किस अमाउंट पर हमें टैक्स देना है ये गणना कर लेते हैं।
इनकम फ्रॉम सैलरी, वेतन से आय। तो वेतन से आय कितना है उनको? चार लाख अस्सी हज़ार। हिंदी में जो मैं बोल रहा हूँ आप वहाँ से लिखेंगे। ऐड, क्या ऐड करेंगे? डीए, महंगाई भत्ता, ठीक है। अब बीस परसेंट किसका, इसमें स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। तो डीए आपको हमेशा इनकम, टोटल इनकम जो आप जनरेट करते हैं या फिर जो सैलरी से आप मिलता है उसका मिलता है। तो चार लाख अस्सी हज़ार रुपये का बीस प्रतिशत डी ए मिलेगा। तो दस प्रतिशत हो गया अड़तालीस हज़ार रुपये, तो बीस प्रतिशत हो जाएगा छियानवे हज़ार रुपये। छियानवे हज़ार रुपये आपको डीए मिल गया। अब तो कोई इनकम है नहीं, तो दोनों को प्लस कर लेंगे। ये हो गया ग्रॉस टोटल इनकम पाँच लाख छिहत्तर हज़ार, ग्रॉस टोटल इनकम, ठीक है। अब क्या करेंगे, लेस स्टैंडर्ड डिडक्शन। ये स्टैंडर्ड डिडक्शन क्योंकि कोई इनकी बचत नहीं है, तो पचास हज़ार रुपये का तो स्टैंडर्ड डिडक्शन बिना किसी शर्त के अवेलेबल है, बिना किसी कंडीशन। वो जो भी सैलरीड है उनको मिलेगा ही मिलेगा। सबसे पहले इसी को माइनस किया जाता है। तो सात में से पाँच किया दो, पाँच लाख छब्बीस हज़ार रुपये, ये क्या हो गया, टैक्सेबल इनकम हो गया, टैक्सेबल। ये पाँच लाख छब्बीस हज़ार रुपये को कैलकुलेट करना है। ये भी क्या है, दो जीरो से तीन और तीन से छः, यानी दूसरे स्लैब तक ही रह जाएगा। तो इसका भी आंसर वही करना है, तो फटाफट कर लेते हैं। ये कैलकुलेशन यहाँ लिख देना, computation of income tax for given financial year, यानी फाइनेंशियल ईयर क्या है, for the financial year two thousand twenty three twenty four, ये लिखना ज़रूरी है। अब मैं इधर लिख ले रहा हूँ स्लैब वन, पहला स्लैब क्या कहता है कि ज़ीरो से ज़ीरो टू थ्री लैक्स, ठीक है, कितना, नील, कुछ भी नहीं देना है। तो ये जीरो से तीन लाख कितना हो गया, तीन लाख रुपए हो गया, यानी तीन लाख का कैलकुलेशन हमने ऑलरेडी कर दिया, आप यहीं पर समझ लें। उसके बाद दूसरी चीज़ क्या है इसमें, तो सेकंड है स्लैब टू। स्लैब टू कहता है कि तीन लाख एक रुपए से छः लाख रुपए तक, छः लाख रुपए तक कितना है, पाँच प्रतिशत, यानी इसका डिफरेंस कितना होता है, तीन लाख। तो इस तीन लाख का पाँच प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो दस प्रतिशत होता है तीस हज़ार, तो पाँच प्रतिशत आधा पंद्रह हज़ार, यानी यहाँ आपको पंद्रह हज़ार का टैक्स चुकाना होगा।
ठीक है। लेकिन ये पंद्रह हजार का कब चुकाते? जब आप यहां पर छह लाख रखते, लेकिन छह लाख तो है नहीं, तो आप क्या करेंगे, इस पूरे तीन लाख की गणना नहीं करेंगे। तो अब तो तीन लाख आपने यहां से पे कर दिया है और आपके पास कुल पैसा कितना था, पांच लाख छब्बीस हजार। तो पांच लाख छब्बीस हजार से तीन लाख घटा देंगे तो ये कितना बचेगा, दो लाख छब्बीस हजार। अब इसका पांच परसेंट लगेगा, ना कि इसका, ठीक है। तो दस प्रतिशत होता है बाईस हजार छह सौ, तो उसका आधा कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार तीन सौ। तो आपको ग्यारह हजार तीन सौ का ही भुगतान करना होगा, जो कि दोनों में हम प्लस कर देंगे तो कहलाएगा calculated income tax. Calculated income tax कितना हो गया, इसमें हम प्लस कर देंगे तो ग्यारह हजार तीन सौ। तो कैलकुलेटेड Income Tax ग्यारह हजार तीन सौ यानी पच्चीस हजार से कम है, या फिर इनका इनकम अभी साढ़े पाँच लाख भी नहीं है, पाँच लाख छब्बीस हजार यानी सात लाख रुपए से कम है। तो हम क्या कहेंगे, लेस रिबेट। अब रिबेट कितना घटा दें, पूरा का पूरा ग्यारह हजार क्या हो जाएगा, यानी पेबल Income Tax. एक बच्चे ने एमटीएस में लिख दिया था कि his taxable income is five lakh twenty six thousand which is less than seven lakhs, तो he had he not need to pay any tax. तो वो लिखना है बट लास्ट में ये कैलकुलेशन दिखाकर, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं, question number three, sorry question number five, calculate income tax to be paid of Mister Monu whose yearly income from salary is eighty-five lakhs, sorry, eight lakhs fifty thousand. He does not get any house rent allowances and he has no saving. His age is forty-five. तो जो मैं टैक्सेबल इनकम का कैलकुलेशन कर रहा था अब तक चार क्वेश्चन में करके दिखाया, तो आई थिंक आप सीख गए हो। तो अब वीडियो लंबी हो रही है इसलिए मैं उस पार्ट को सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्ट आपको Income Tax कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। और वैसे इसमें कुछ है भी नहीं कि मोनू का वेतन से आय कितना है, आठ लाख पचास हजार है ना, और इसमें से बस एक डिडक्शन होगा पचास हजार। आप लेकिन प्रॉपर फॉर्मेट में लिखना, पचास हजार स्टैंडर्ड डिडक्शन तो बचेगा कितना, आठ लाख। तो मोनू का ये है टैक्सेबल इनकम।
टैक्सेबल इनकम। तो इसी पर हमें Income Tax का कैलकुलेशन करना है। तो मैं डायरेक्ट स्लैब वन से स्टार्ट कर रहा हूँ। ये तो लाइन लिखना ही है, उसके नीचे लिखेंगे स्लैब वन। स्लैब वन क्या कहता है? जीरो टू थ्री लैक्स, मतलब ये तीन लाख है और यहाँ पर इनको कोई भी टैक्स नहीं देना है। तो तीन लाख का कैलकुलेशन हो गया। लेकिन हम यहाँ ध्यान रखेंगे कि आठ से तीन लाख घटाएंगे तो पाँच लाख, यानी दूसरा स्लैब पूरा पूरा आएगा। तो अब स्लैब टू, ये क्या है? तीन लाख एक रुपए से तीन लाख एक से छह लाख तक, ये कितने का दोनों का अंतर होता है? तो दोनों का अंतर होता है तीन लाख रुपए। तो तीन लाख का पाँच प्रतिशत यहाँ पर पूरा पूरा लगेगा। क्यों लगेगा? उसमें काट दिया था और इसमें देना है दस परसेंट तीस हजार, तो ये पंद्रह हजार रुपया इनको पूरा पूरा, ज़्यादा पंद्रह हजार रुपया पूरा पूरा टैक्स के रूप में देना है। अब तीन तीन छह हो गया और था कितना मोनू के पास? आठ लाख, तो अब तो दो ही लाख बचा ना। तो अब स्लैब थ्री, स्लैब थ्री में आ जाएंगे और स्लैब थ्री क्या कहता है? छह लाख एक से नौ लाख तक। कितना? ये नहीं लिखा हूं क्या? ये नील हो गया, ये यहाँ लिखना होता है भाई पाँच प्रतिशत और ये दस प्रतिशत। तो लेकिन नौ लाख इसका तो अंतर तीन लाख का होता है, लेकिन तीन लाख हमारे पास है नहीं। हमारे पास तो अब यहाँ लास्ट जब भी करेंगे तो लास्ट में इसको लिख देंगे कि आठ लाख रुपए है, तो आठ लाख में से तीन और तीन छह लाख रुपए घटा देंगे तो बचेगा कितना? दो लाख रुपए। तो दो लाख रुपए का दस प्रतिशत टैक्स जाएगा, कितना? बीस हजार का टैक्स और हमें देना होगा। तो ये कितना हो गया? तो पैंतीस हजार। अब बताओ ये पैंतीस हजार पच्चीस हजार तक का ही था ना रिबेट, लेकिन आ गया पैंतीस हजार, तो क्या पच्चीस हजार रिबेट दे दें? नहीं, ये रिबेट या तो मिलेगा या तो नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कि पच्चीस हजार तो हमारा रिबेट है, काट के हम दस ही हजार देंगे, नहीं, अब आपको पूरा का पूरा टैक्स देना है। तो इसको हम क्या कहते हैं? कैलकुलेटेड Income Tax. ठीक है, मैं इसको ऊपर इधर लिख लेता, कैलकुलेटेड Income Tax, व्यकलित आयकर कहते हैं हिंदी में। इसको क्या कहेंगे? पैंतीस हजार रुपए। अब जब पैंतीस हजार रुपए हो गए, और दूसरी चीज ये भी देखो कि इनका टैक्सेबल इनकम कितना है? आठ लाख, जो कि सात लाख से अधिक है, तो इनको कोई रिबेट नहीं मिले।
तो लेकिन इनको अब और एक्स्ट्रा देना पड़ेगा क्या, सेस, एड सेस कितना, चार प्रतिशत। किसका, तो पैंतीस हजार का, पैंतीस हजार का चार प्रतिशत इनको सेस देना पड़ेगा। इसका एक प्रतिशत होता है तीन सौ पचास, तो दो प्रतिशत सात सौ, तो चार प्रतिशत चौदह सौ रुपये इनको और जमा करने पड़ेंगे हेल्थ और एजुकेशन सेस के रूप में। तो ये कितना हो गया, छत्तीस हजार चार सौ रुपये। ये क्या है, payable income, payable income tax, और इसको आप, ठीक है, तो ये है एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन income tax के लिए, हमें इतना करना होगा। बाकी एक ग्राफ और बनाना होगा टैक्सेबल इनकम फाइंड करने के लिए, छोटा सा ग्राफ बनेगा, उस पर मैंने चार क्वेश्चन आपको सिखा दिया है, इसलिए यहाँ उस ग्राफ को नहीं बनाया। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। श्री मनोज के आयकर की गणना करें जिनकी वार्षिक आय बारह लाख रुपए है, उन्हें कोई मकान किराया भत्ता नहीं मिलता और उनके पास कोई बचत नहीं है, उनकी आय पैंतालीस। तो इस क्वेश्चन को मैं होमवर्क कर रहा हूँ, आप लोग खुद से सॉल्व करो इस क्वेश्चन को। और ये क्वेश्चन हमने एमटीएस में भी दिया था, तो वहाँ भी आप उसके सोल्यूशन से आंसर देख सकते हो, और बाकी आप कमेंट्स में भी पूछ सकते हो या ऑफिस में भी पूछ सकते हो या चेक भी करा सकते हो कि आपका आंसर क्या है। इस क्वेश्चन को मैं आप पर छोड़ता हूँ कि आप कितने स्लैब में सॉल्व करते हो। अब ये देखो, एक मैं अब तक तो सब न्यू टैक्स रिजाइम से करा दिया, एक बार ओल्ड टैक्स रिजाइम से भी क्वेश्चन कर। ओल्ड टैक्स रिजाइम फिर से आपको याद दिला देता हूं, जीरो से ढाई लाख क्या है, जीरो से जीरो प्रतिशत, और न्यू क्या है, जीरो से तीन लाख जीरो प्रतिशत, और ढाई से पांच लाख पांच परसेंट, और ये तीन से छह लाख में पांच प्रतिशत, और इसमें पांच से दस लाख में सीधे बीस, ध्यान रखना पांच के बाद बीस आता है, ये क्या है पांच प्रतिशत, और ये क्या है बीस प्रतिशत, सीधे बीस प्रतिशत का टैक्स आपको देना है। और दस लाख से ज्यादा जब हो जाएगा तो तीस प्रतिशत, यानी ओल्ड में पांच बीस तीस, तीसरा कुछ नहीं, और न्यू में पांच दस जीरो पांच दस पंद्रह बीस, और बीस के बाद तीस, बीस के बाद पच्चीस नहीं आता, इसलिए वो बारह लाख वाला दिया था, तो बारह लाख वाले में तो आप यही तक रह जाओ। खैर आगे चलते हैं। In this scenario we consider that the tax payer takes one lakh fifty thousand and fifty thousand benefits. ये कितने का बेनिफिट्स ले सकता है ओल्ड वाले में, तो दो लाख का, डेढ़ लाख एटी सी के तहत, और स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार का। उसके अलावा भी है, उसके अलावा अगर वो मेडिक्लेम किया है मेडि, तो वहां से भी उनको पचास हजार रुपए तक का डिडक्शन, क्या कहते हैं, पचास नहीं, पच्चीस हजार रुपए तक का डिडक्शन मिल जाता है। और हेल्थ चेकअप के नाम से आप बीमार पड़ते हो, कई सारे टेस्ट टेस्ट कराते हो, तो पांच हजार रुपए का और डिडक्शन मिल जाता है। उसके लिए कोई आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने की जरूरत नहीं, ठीक है। तो और उस तरीके से कुल देखोगे तो the tax payer gets total deduction of rupees two point five lakhs in old tax regime. Old tax regime में टोटल कितना, ढाई लाख तक रुपए का आप डिडक्शन ले सकते हो। फिर अब आता है नेशनल, आपने दान दिया है कि क्या दिया है, वो सारी चीज। हिंदी में इस परिदृश्य में हम मानते हैं कि करदाता धारा अस्सी सी और अस्सी डी के तहत क्रमशः डेढ़ लाख रुपए और पचास हजार रुपए का लाभ लेता है, इसलिए आप पचास हजार रुपए को मानक कटौती को शामिल करते हैं तो करदाता पुराने कर ढांचे में कुल ढाई लाख तक रुपए की बचत कर सकते हैं। ये है एक क्वेश्चन जो कि पुराने कर के अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व करेंगे। Assume Sujit is an employee who works as an engineer and has an annual income of nine lakhs. Unfortunately, due to his, ठीक है, he is unable to avail deductions available under the old tax regime. Find the difference between his payable income tax under the old tax regime and new tax regime. देखो इसने टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट कर दिया है, मतलब मैंने ही किया है कि एक लाइन हमारा बचे कि नौ लाख रुपए कमाता है, पचास हजार रुपए स्टैंडर्ड डिडक्शन डिडक्ट हो गया, तो आठ लाख पचास हजार रुपए उसके क्या है, कर योग्य आय है, टैक्सेबल इनकम है। यानी साढ़े आठ लाख रुपए पर ही हमें कैलकुलेशन करना है ओल्ड और न्यू दोनों के तहत। तो मैं दोनों के तहत कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। थोड़ा सा मैं शॉर्टकट यूज करूंगा, ज्यादा डिटेल नहीं लिखूंगा। ये क्या है, आठ लाख पचास हजार, तो पहले तीन लाख पर मैं ऐसे लिख रहा हूं कि पहले तीन लाख पर कैसे कैसे मेंस में वर्ड्स देने हैं वो मैंने आपको सिखा दिया है। तीन लाख पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन दूसरे तीन लाख पर, दूसरे तीन लाख पर देखो कुल मिला के छह अंक होने चाहिए तो लाख बन जाता है। दूसरे तीन लाख पर पांच प्रतिशत, तो इसका दस प्रतिशत तीस हजार, तो पांच प्रतिशत पंद्रह हजार टैक्स लगेगा, ठीक, पंद्रह हजार। और उसके बाद तीन तीन छह हो गया और कुल कितना है, साढ़े आठ, तो छह में से साढ़े आठ से छह लाख घटा देंगे तो कितना बचेगा, ढाई लाख, तो दो लाख पचास हजार। तीसरा कितना बचा, अब तीन लाख नहीं, तीन तीन छह और दो, दो लाख पचास हजार। नए वाले के तहत अब कितना हो जाएगा, दस प्रतिशत, यानी पच्चीस हजार का और, है ना, पच्चीस हजार भाई। तो कुल हो गया ये चालीस हजार calculated income tax. Calculated income tax कितने का हो गया, चालीस हजार का। अब इसमें हम सेस ऐड कर देंगे, तो इसमें यहां पर लिख देता हूं मैं income tax, ओके।
अब इसमें चार परसेंट और जोड़ देंगे, लो जोड़ ही लेते हैं चार जल्दी, तो इसका चार प्रतिशत तो चार चौके सोलह सौ रुपये और जुड़ जाए, तो टोटल कितना हो गया चालीस हजार, इकतालीस हजार छः सौ रुपया ये हो गया पेबल टैक्स। ठीक है, इतना पे करना, आंसर आ गया। लेकिन जब ओल्ड के अकॉर्डिंग करेंगे तो पहला ये है ओल्ड और इधर क्या था न्यू, तो ओल्ड के अकॉर्डिंग करेंगे तो पहले ढाई लाख पर कोई टैक्स नहीं देना होगा, लेकिन दूसरे ढाई लाख पर, ये है सेकंड, दूसरे ढाई लाख पर कितना पांच प्रतिशत अभी बताया था, तो यहां तो यही रहेगा साढ़े बारह हजार, बारह हजार पांच सौ। लेकिन तीसरा ढाई लाख आएगा ना, ढाई ढाई पांच और ढाई साढ़े सात, साढ़े आठ है ये, तो तीसरे ढाई लाख को भी शामिल करना होगा, लेकिन पांच के बाद सीधे बीस, दस नहीं। मैं आपको यहां पर एक बार दिखा दूंगा कि पहला ढाई लाख और इसके बीच का अंतर कितने का है, ढाई लाख का पांच परसेंट, और यहां पर कितने का है, पांच लाख का, सॉरी बीस परसेंट। तो यहां पर ढाई लाख नहीं, यहां तो सीधे अंतर पांच लाख का दिया, तो ढाई ढाई पांच हो गया था, तो यहां पर ढाई नहीं साढ़े तीन, यानी अब ढाई नहीं आएगा, थर्ड स्लैब में कितना पैसा बचेगा, साढ़े तीन लाख। अब साढ़े तीन लाख का सीधे कितना, बीस प्रतिशत, तो दस प्रतिशत होता है पैंतीस हजार और बीस प्रतिशत होता है सत्तर हजार। तो इनको टैक्स सत्तर अस्सी बेरासी हजार पांच सौ रुपये देने होंगे। अब इसमें से सेस ऐड कर देंगे, ठीक है, ऐड सेस, चलो सेस को भी ऐड कर दिया जाए, तो इसका चार प्रतिशत ऐड सेस, तो दस एक प्रतिशत आठ सौ पच्चीस, तो आठ सौ के बत्तीस सौ, पच्चीस सौ के सौ, तैतीस सौ रुपये सेस देने पड़ेंगे। जीरो जीरो ये दो बारह में से हटा क्यों रहा हूं, जोड़ना है। जीरो जीरो पाँच में से तीन गया, पाँच और तीन आठ, तीन और दो पचासी हजार आठ सौ रुपये का टैक्स इनको पे करना। तो उसके दे के बीच का अंतर, तो अंतर कितना हो जाएगा, तो पचासी हजार आठ सौ ओल्ड में और न्यू में इकतालीस हजार छह सौ। कितने का बचत कर लेगा वो, जीरो जीरो आठ में से छः गया दो और पाँच में से एक गया चार, तो चौवालीस हजार दो सौ रुपये की बचत हो सकती है अगर आप टैक्स के जानकार रहेंगे तो।
बातें समझ में आई कि कितना बड़ा काम होगा यहाँ से। तो अगर आपने कोई बचत नहीं किया, आपका नई नई नौकरी लगी है, तो आप नए कर व्यवस्था के, चलो आगे चलो। The monthly income of Akash is 75,000. He deposit 4,000 in PF. Oh. He deposit 4,000 per month in PF. Akash paid a premium of 25,000 LIC and 20,000 for PPF during the year. Along with this, Akash also donate 15,000, 100% discount, यानी पूरा का पूरा टैक्स से छूट मिल जाएगा उस 15,000 पर, to the Prime Minister's Relief Fund and rupees 20,000, 50% discount to the orphanage. Then how much income tax will have to pay at the end of the year? ठीक है, तो ये इतने इतने खर्च कर दिया, यानी इसका सबसे पहले हमें टैक्सेबल income Tax फाइंड करना होगा, जो कि सबसे बड़ी चीज होगी। तो वो कैसे फाइंड होगा? तो मंथली इनकम मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ यहाँ पर, पार्टिकुलर और अमाउंट, अब दो तरीके से ऐसे खाने बना लीजिएगा। और फिर यहाँ पर इनकम फ्रॉम सैलरी, सैलरी कितना है? 75,000 महीने, तो साल का कितना होगा? तो जीरो जीरो बारह पंचिस चौरासी और छः, 9 लाख रुपए। ठीक है, दे दिया इधर 9 लाख रुपए सैलरी से इनकी मिल गई। और 4,000 रुपये पर मंथ प्रोविडेंट फंड में ये जमा करते हैं। तो ध्यान रखना, पीएफ में पैसा दिया जाता है, वो इनकम नहीं है। अब इनका इनकम तो कुछ नहीं है, तो यही हो गया ग्रॉस टोटल इनकम, लेकिन लिखना पड़ता है ग्रॉस टोटल इनकम इज, ठीक है। अब यहां से लेस करें क्या, डिडक्शन। तो पहला डिडक्शन क्या है? प्रोविडेंट फंड 4,000 रुपया पर मंथ। लिख ले क्या, लिख लेते हैं। पहला है पीएफ 4,000 रुपया पर मंथ, 12 महीना में 48,000 रुपया तो प्रोविडेंट फंड में डाल दिया, पूरी तरह से इनको छूट मिल जाएगा एटीसी के तहत। Akash paid premium of 25,000 for LIC, एक ही प्रीमियम दिए हैं ये एलआईसी का एक साल में, कितना, 25,000। उसके बाद 20,000 for PPF during the year, यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पच्चीस ना बीस हजार रुपये इन्होंने उसमें जमा किया है। उसके बाद डोनेट कर दिया है 15,000 डोनेट कर दिया कितना, पंद्रह हज़ार, और पूरा का पूरा छूट मिल जाएगा। उसके बाद बीस हज़ार प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में, और फिफ्टी परसेंट ही डिस्काउंट मिलेगा, यानी पी एम आर एफ। तो बीस हज़ार का पचास प्रतिशत यानी दस हज़ार ही वो कर से मुक्ति मिलेगी। तो ये पूरा कितना हो जाएगा, जीरो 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 पाँच पाँच दस आठ अठारह आठ चार दो छः दो आठ एक नौ, यानी एक लाख अट्ठारह हज़ार। इसमें से माइनस हो जाएगा एक लाख अट्ठारह हज़ार और एक और माइनस होगा पचास हज़ार क्या स्टैंडर्ड डिडक्शन। ठीक है, मेरे पास जगह नहीं है, नहीं तो मैं नीचे लिखता। तो अब कुल इनका आएगा टैक्सेबल इनकम, तो माइनस कर लेते हैं जीरो जीरो जीरो, और ये दस में से आठ गया दो, और नौ में से एक गया आठ, आठ में से पाँच गया तीन, और ये आठ में से एक गया सात, यानी सात लाख बत्तीस हजार रुपये पर हमें टैक्स का कैलकुलेट। ठीक है, अब सात लाख बत्तीस हजार रुपये इनके बचे हैं सारे चीजों को घटाकर। और ध्यान रखना ये कितना हो गया, बोलोगे कि सर डेढ़ लाख से तो पार कर गया, तो ये एटीसी ये किसके अंतर्गत हो रहा है, एटीसी। एटीसी अब मैं अकेले है डेढ़ लाख, और एटीडी का स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार वो अलग से आता है। ठीक है, तो ये सात लाख बत्तीस हजार कर लेंगे, इस पर ध्यान देना। अब हम इधर पीछे करें क्या, इधर तो जगह है ही। टैक्सेबल इनकम हमने फाइंड कर लिया सात लाख बत्तीस हजार। ठीक है, अब calculation of income tax slab as old tax regime, क्योंकि वो सारे डिडक्शंस तभी आप अवेल कर पाएंगे जब आप सैलरीड हो और ओल्ड टैक्स रिजाइम के थ्रू जा रहे हो। स्लैब वन जीरो टू two point five lakh क्या होता है, अब two points two lakhs fifty thousand one to five lakhs कितना होता है, फाइव परसेंट। तो ये तो एक और ढाई लाख रुपए का डाटा है, और इसका पाँच प्रतिशत कितना हो जाएगा, बारह हजार पाँच सौ। और उसके बाद ये था स्लैब टू। अब स्लैब थ्री, तो स्लैब थ्री क्या है? तो वो है पाँच लाख एक से दस लाख तक, ठीक है, दस लाख तक कितना है? सीधे बीस परसेंट, जीरो पाँच बीस, ठीक। तो अब बीस परसेंट इसमें पाँच लाख रहेगा तब, लेकिन हमारे पास है कितना? ढाई लाख, ढाई लाख, पाँच लाख तो खत्म। तो सात लाख बीस हजार, बत्तीस हजार से पाँच लाख घटाएंगे तो कितना बचेगा? दो लाख बत्तीस हजार। तो यहाँ पर लिख देंगे कि हमारे पास कुल था सात लाख बत्तीस हजार, इसमें से पाँच लाख का कैलकुलेशन हमने कर लिया है, तो बचा है दो लाख बत्तीस हजार और इसी का लगेगा बीस परसेंट, जो कि कितना होगा? तो दस परसेंट हो गया तेईस हजार दो सौ, तो तेईस दूना छियालीस हजार चार सौ रुपया, ये क्या हो गया? दो लाख बत्तीस हजार का। अब दोनों ऐड हो जाएगा, जीरो जीरो पाँच चार नौ और छः और दो आठ, चार एक पाँच, यानी इनको अंठावन हजार नौ सौ रुपये टैक्स के रूप में पे देने होंगे। ये है कैलकुलेटेड income Tax. अब इसमें क्या करेंगे? ऐड सेस कितना? फोर परसेंट, तो अंठावन हजार नौ सौ का चार परसेंट कितना होता है? तो एक परसेंट पाँच सौ नवासी, तो चार परसेंट तो दो हजार और आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस, तेईस सौ बीस और नौ चौके छत्तीस, तेईस सौ बीस में तीन सौ साठ जोड़ेंगे तो छब्बीस सौ अस्सी। इसका चार परसेंट निकाल लिया जाए, पाँच हजार और अंठावन हजार नौ सौ का चार परसेंट, जीरो नौ चौके छत्तीस हासिल तीन और चार अट्ठे बत्तीस और तीन पैंतीस हासिल तीन और चार पंचे बीस और तीन तेईस सौ छप्पन रुपये, तेईस सौ छप्पन रुपये सेस के रूप में देने होंगे। बारह के दो, ये इकसठ हजार, ये है पेबल इनकम। तो ये है ओल्ड टैक्स रिजाइम के अकॉर्डिंग और बाकी चीजें मैंने आपको न्यू टैक्स रिजाइम के अकॉर्डिंग। तो मैंने हर तरीके से आपको बताने की कोशिश की है। आपको मैंने <clears throat> rebate भी बता दिया, सेस भी बता दिया, आपको सरचार्ज भी बता दिया, स्लैब्स, ओल्ड न्यू सारी चीज़ें। फिर भी आपको कुछ डाउट लग रही है तो आप बेशक मैसेज कीजिए या कॉल कीजिए और बातें कीजिए। एग्जाम देने से, जाने से पहले भी आपको अगर कुछ चीज़ पूछना हो तो आप office. So much, bye bye.